आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास SPI का net banking है तो net banking का profile password कैसे आप change कर सकते हैं किस तरह से आप forget कर सकते हैं किस तरह से आप बना सकते हैं आज किस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तो यह कहां पर यूज होता है जब आपके पास net banking हो जब किसी का आप Beneficiary Guide करके Money Transfer करना चाहते हैं तब आपके पास प्रोफाइल पासवरर होना चाहिए तभी आप आप किसी को NetBankin Ratat कर सकते हैं सब्सक्राइब का संट देख पढ़ला पासवरण चैंज करने और login बटन पर क्लिक करेंगे और continue to login बटन पर यहां पर क्लिक करेंगे इसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं username इंटर करेंगे पासवर्ड यहां पर इंटर करेंगे और यह जो केपचा देख रहे इस केपचे को यहां पर आप इंटर करेंगे इसके बाद यहां पर login बटन पे आप क्लिक कर देंगा इसके बाराप पास्वर्ट यहां पर करेंगे इसके बाद यहां पर देख सकते प्रिया किलीक करेंगे और ईसा करने के बाद आपके सामने में देखे add beneficiary and manage beneficiary आ जाएगा तो यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपको option देखने को मिल जाता है profile password तो आप यहां पर देख सकते हैं कि forget profile password लिखा हुआ है इस पर आप क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद one time password आपके रजिस्टर मौल नमर पर आएगा यहां पर देंगे इसके बाद submit button पर क्लिक करेंगे तीन तरह के option से आप जो अपने profile password जो है reset कर सकते हैं forget कर सकते हैं एक है using hint question and answer तो यहां पर आपको question and answer आद होगा तो यहां पर आप क्लिक कर सकते हैं एक है by widget branch आप branch जाके भी कर सकते हैं एक है approval throughout ATM debit card अगर आपके पास ATM या डेविट card है तो आप यहां पर क्लिक करेंगे अगर आपके पास ATM डेविट card नहीं है तो approval throughout ATM डेविट card तो यहां पर क्लिक करने के बाद तो आपके सामने में कुछ इस तरह का interface खुलेगा तो proceed वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे और ऐसा करने के बाद यहां पर क्लिक कर देंगे और confirm वाले बाप्शन पर आप क्लिक कर देंगे तो यहां पर आपको month expiry देना है year expiry देना है card holder name देना है और जो ATM card का पीन है वो आपको यहां पर इंटर करना है यह जो केप्चा देख रहे इस बॉक्स में आपको इंटर करना है और प्रोसीड वाले option पे क्लिक कर देना है यहां पर आपको profile password बनाने के लिए option मिल जाता है इंटर profile password यह पर क्लिक करके यहां पर लिखा हुआ what is the name of your best friend तो यहां पर क्लिक करेंगे जो भी आपका best friend है वो आप यहां पर answer देंगे ताकि आपके पास debit card नहीं भी profile password जो है दुबारा आप बना सकते हैं चेंज कर सकते हैं इसके बाद submit button पे आपको क्लिक कर देना है तो आप यहां प forget यारी set कर सकते हैं तो आप अपना किमती समय निकाल के यह वीडियो देख रहें तो आपको बहुत बहुत धनीबाद अगर इस चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बैल आकन है उसे भी आप दबा दीजिए और हाँ टेलिकराम का लिंक मिल जा